सहारिन पूर में कॉंग्रेस नेता को धंकी देने वाला खचर गिरफथार वीडियो वारिल कर दी थी जान से माणने की धंकी आरोपी पर 25 से जादा मुकतमे दर्थ सारनपुर में पूर सबसत्वे कॉंग्रिस नीटा को तमंचा दिखाने वाला टॉप 10 बदमाश कर्चा गिरफतार हो गया आरोपी ने कॉंग्रिस नीटा को जान से मारने की दमकी दी जिसका वीडियों सामने आने के बाद पुलिस हरकत में आ गई थी कॉंग्रेस नीता के बेटी ने मुकदमा भी दर्ज करा है पुलिस ने आरोपी को गरफतार कर जेल भेज दिया आरोपी पर दर्ज है पत्चस मुकदमे बतादे की पूरा मामला थाना कुतवशेर के धूली खान महले का है पूर सबसद इमरान कुरिसी के बेटे अरसलान ने ख खचर पर मुकदमा दर्ज कराया था पुलिस के अनुसार आरोपी थाना कुतवशेर का हिस्ट्री शीटर और टोप 10 अपरादियों में से एक है जिस पर हत्या जानलेवा हमला और अवेध हतियार रखने के 25 मुकदमे दर्ज है पुलिस के अनुसार कुछ दिन पहले थाने के इस्ट्री शीटर डोली का निवासी शारीकुर्फ खच्र पुत्र सलीम के घर से बैट्रा चोरी हो गया था शारीक के पास में ही सबस्द इमरान का मकान है इस्ट्री शारीक सबसद इम्रान के घर पहुचा और CCTV देखने की बात कहीं शारीक का भहवार देखकर सबसद इम्रान ने मना कर दिया इससे खचर दुश्मनी रखने लगा इम्रान का आरोप है कि खचर अपनी छट पर खड़ा हो गया और उसने तमंचा लहराते हुए धंकी दी कि वह क तमंचे को लहराते हुए पूर सबसद वेकंग्रिस नेता को तमंचा दिखाने के बाद जान से मारने की धंकी भी दे रहा है फिलाल के लिए बस अतना एक बार फिर जुड़ेंगे नई अपडेट के साथ अगर आप हमारे चैनल पढ़ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भ रूर करें बाल आइकन जरूर दपाएं